Hi friends, Karm and Co education में आप सभी का स्वागत है। This is Priya Kashyap. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ करंट अफेयर्स एमसीक्यूज़ जो कि sixth May two thousand twenty से लिए गए हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छा लगे तो please like, share and channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कोविड नाइन्टीन संकट को कवर कर रहे पत्रकारों और फ्रंटलाइन वर्कर्स का कितने लाख रुपए तक का जीवन बीमा कराने का ऐलान किया है? ऑप्शन है दस लाख रुपए, बीस लाख रुपए, पच्चीस लाख रुपए, तीस लाख रुपए। जो करेक्ट आंसर है इसका दस लाख रुपए। एक बार डिटेल्स देख लेते हैं। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कोरोना योद्धाओं के लिए दस लाख रुपए स्वास्थ्य बीमा की घोषणा की है, जिसमें पत्रकार भी शामिल है, जिसमें कि पत्रकारों को भी शामिल किया गया है। पश्चिम बंगाल में भी कोरोना वायरस के मामलों में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। सरकार के अनुसार सरकार के अनुसार अब तक के जो संक्रमित मामले सामने आए हैं वो आए हैं एक हज़ार एक सौ छः, जिनमें से तैंतीस की मौत हो चुकी है और एक सौ इक्यावन लोग ठीक भी हो चुके हैं। एक बार मैप देख लेते हैं। मैप में पश्चिम बंगाल, ये है हमारा पश्चिम बंगाल, जैसे कि यहाँ आप देख पा रहे हैं। और इसकी जो सीमा रेखाएं मिलती हैं वो उड़ीसा से मिलती हैं और यहाँ जैसे कि देख पा रहे हैं झारखंड, और इससे ही आगे चलते हैं तो यहाँ बिहार से भी इसकी सीमा रेखा मिलती है। उससे थोड़ा सा आगे चलते हैं तो वहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ ये इसकी सिक्किम से भी सीमा रेखा मिलती है और इस साइड देखेंगे तो यहाँ इसकी सीमा रेखा असम से मिलती है। ओके, और जो यहाँ की मुख्यमंत्री जैसे कि अभी कंफर्म किया ममता बनर्जी जी हैं और यहाँ के जो गवर्नर हैं मिस्टर जगदीप धनखड़ जी हैं। और पश्चिम बंगाल की जो कैपिटल है वो है कोलकाता। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कोलकाता भी ऑलरेडी मेंशन है यहाँ पे वेस्ट बंगाल के ठीक नीचे, यहाँ ये कोलकाता इसकी कैपिटल है। इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एंटी डोपिंग एजेंसी ने डोप टेस्ट में फेल होने पर भारतीय डिस्कस थ्रोअर संदीप कुमारी पर कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया है? ऑप्शन है सात साल, पाँच साल, चार साल, दो साल। जो करेक्ट आंसर है वो है चार साल। इसी के साथ एक बार डिटेल्स देख लेते हैं। विश्व एंटी डोपिंग एजेंसी वाडा ने डोप टेस्ट में फेल होने पर भारतीय डिस्कस थ्रोअर संदीप कुमारी पर चार साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है। उन पर छब्बीस जून दो हज़ार अठारह से प्रतिबंध लागू होगा। ये जो प्रतिबंध लागू किया जाएगा वो छब्बीस जून दो हज़ार अठारह से लागू किया जाएगा, क्योंकि उसी दिन टेस्ट के नमूने लिए गए थे। इससे पहले भारतीय डोप टेस्टिंग लेबोरेटरी को संदीप के खून में कोई प्रतिबंधित तत्व नहीं मिला था।
एक बार देखते हैं। ये हैं हमारी संदीप कुमारी जी, जिन्होंने संदीप कुमारी जी ने नेशनल इंटर स्टेट चैंपियनशिप जो कि दो हज़ार अठारह में गुवाहाटी में हुई थी, उसमें वह थ्रो अट्ठावन पॉइंट चार एक मीटर गोल्ड मेडलिस्ट भी थी। इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मंडल खेल महासंघ सी जी एफ ने हाल ही में कहा कि कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से एक साल के लिए टले टोक्यो ओलंपिक की तारीखों से टकराव से बचने के लिए राष्ट्रीय मंडल युवा खेल दो हज़ार इक्कीस के बजाय किस साल में होंगे? ऑप्शन है दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस, दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार पच्चीस। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है दो हज़ार तेईस। डिटेल्स देख लेते हैं। डिटेल्स है, टोक्यो ओलंपिक का आयोजन इस साल तेईस जुलाई से आठ अगस्त तक होना था। जो इस साल होना था वो तेईस जुलाई आठ अगस्त तक होना था, लेकिन पिछले महीने इसे एक साल के लिए स्थगित कर दिया गया। इसे जो स्थगित किया गया था लास्ट मंथ, वो किया गया था एक साल के लिए। राष्ट्रीय मंडल खेल महासंघ कार्यकारी बोर्ड ने दो हज़ार इक्कीस राष्ट्रीय मंडल युवा खेलों किसी अन्य तिथि पर कराने के विकल्पों पर विचार करने का निर्णय लिया है। राष्ट्रीय मंडल युवा खेलों के जो अन्य तिथि पर कराने का विकल्पों पर विचार करने का निर्णय लिया है उन्होंने। बयान में कहा गया कि सकारात्मक चर्चा के बाद सी जी एफ भविष्य में इसके आयोजन के लिए सर्वोत्तम विकल्पों और समय सीमा पर विचार करने के लिए तैयार हो गया है। संभवतः इसका आयोजन जो किया गया है दो हज़ार तेईस में किया गया। राष्ट्रीय मंडल युवा खेलों के सातवें सत्र का आयोजन एक से सात अगस्त तक त्रिनिदाद और टोबैगो में होना था। यह है ये सेकंड टाइम जापान में होने थे, जो कि अब पोस्टपोन्ड हो चुके हैं। और जो इसकी शुरुआत हुई थी टोक्यो ओलंपिक्स की, वो हुई थी नाइनटीन सिक्सटी फोर में। एक बार मैप में जापान देख लेते हैं। यह हमारा है जापान। जो इसकी कैपिटल लगती है वो है टोक्यो। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, जो जापान की कैपिटल लगती है वो टोक्यो लगती है। और जो जापान की करेंसी है, करेंसी है जापानीज यान। यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो twelve point six five crore है। एशिया में जापान पूर्वी समुद्र में पड़ने वाला देश है। जो ये जापान है वो पूर्वी समुद्र में पड़ने वाला देश है। और वर्ल्ड में सबसे पहले सूर्योदय जापान में ही होता है। इसी के साथ आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन है पच्चीस मार्च, दस मार्च, अठारह मार्च, तीन मई। जो करेक्ट आंसर है वो है तीन मई। डिटेल्स देख लेते हैं। हर साल तीन मई को हर वर्ष वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे के तौर पर मनाया जाता है।
यूनेस्को की आम सम्मेलन की सिफारिश के बाद दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस घोषित किया गया था। यूनेस्को की जो आम सम्मेलन की जो सिफारिश थी उसमें दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा ये जो आयोजित किया गया था वो महासभा द्वारा विश्व प्रेस स्वतंत्र दिवस घोषित किया गया था। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य प्रेस को स्वतंत्रता के मूल सिद्धांतों का जश्न मनाने का था के साथ दुनिया भर में प्रेस की स्वतंत्रता की स्थिति का आंकलन करना है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के दिन Guillermo Cano World Press Freedom पुरस्कार दिया जाता है। इस दिन जो पुरस्कार दिया जाता है वो Guillermo Cano World Press Freedom पुरस्कार दिया जाता है। यह पुरस्कार उस संस्थान के व्यक्ति को दिया जाता है जो प्रेस की फ्रीडम के लिए बड़ा कार्य करता है। इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश इस साल के अंत तक आर्कटिक जलवायु और पर्यावरण की निगरानी हेतु अपना पहला आर्कटिक एम उपग्रह लॉन्च करेगा? ऑप्शन है चीन, नेपाल, रूस, बांग्लादेश। जो इसका करेक्ट आंसर है वह है रूस। इसी के साथ इसकी डिटेल्स देखते हैं एक बार। डिटेल्स है रूस का आर्कटिक एम रिमोट सेंसिंग और आपातकालीन संचार उपग्रह पृथ्वी के ध्रुवीय क्षेत्रों में मौसम संबंधी डेटा एकत्र करेगा। जो वो डेटा एकत्र करेगा वो करेगा मौसम संबंधित जो भी डेटा रहेगा वो एकत्रित करेगा। इससे मौसम के पूर्वानुमान में सुधार करने की अनुमति दी जाएगी और वैज्ञानिक वैज्ञानिकों को जलवायु परिवर्तन का बेहतर अध्ययन करने में सक्षम बनाएगा। इससे जो बेनिफिट होगा वो मौसम के पूर्वानुमान में सुधार करेगा और उसे सुधार करने की अनुमति दी जाएगी, जिसकी वजह से ये सुधार हो पाएगा और वैज्ञानिकों को जलवायु के परिवर्तन का बेहतर से अध्ययन करने में सक्षम रहेंगे। जो अध्ययन होगा वो जलवायु का वो ईजिली कर पाएंगे। यह जानकारी लावोचिन एरोस्पेस कंपनी के जनरल डायरेक्टर व्लादिमीर कोलिमकोव ने न्यूज़ एजेंसी स्पुतनिक को दी है। व्लादिमीर कोलिमकोव ने कहा कि यह अब तक का नंबर एक आर्कटिक एम आर्कटिक एम अंतरिक्ष यान विकसित किया गया है और इसका रेडियो इलेक्ट्रॉनिक परीक्षण किया जा रहा है।
एक बार मैप देख लेते हैं। मैप में जो रूस है जो कि हमारी रशिया कंट्री में आता है, यह है हमारी रशिया कंट्री, जो कि क्षेत्रफल में अगर देखा जाए तो देश का सबसे बड़ा देश है। जो रशिया है वो वर्ल्ड में सबसे बड़ा देश माना जाता है क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग। और इसका जो ऑफिशियल नेम है वो रशियन फेडरेशन है। और यहाँ की जो पॉपुलेशन है रशिया की वह है fourteen point forty five crore. और यहाँ की जो कैपिटल है वो है मॉस्को, जो कि सबसे बड़ी सिटी है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ मेंशन है मॉस्को, ये यहाँ के सबसे बड़ी सिटी भी है। और जो यहाँ की करेंसी है वो करेंसी है रशियन रूबल, जो इंडियन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो वन पॉइंट नाइन्टी पैसे इक्वल है। यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं मिस्टर व्लादिमीर पुतिन जी हैं। एंड ऑफिशियल जो यहाँ की लैंग्वेज है वो है रशियन। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई सी सी द्वारा जारी ताज़ा टेस्ट रैंकिंग में भारत को कितने स्थान पर रखा गया है? ऑप्शन है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। इसका करेक्ट आंसर है तीसरे। जो टेस्ट रैंकिंग में भारत को रखा गया है वो तीसरे स्थान पर रखा गया है। एक बार डिटेल्स देख लेते हैं। भारत ने आई सी सी टेस्ट रैंकिंग में अपना शीर्ष स्थान खो दिया है। जो भारत का शीर्ष स्थान था वो खो चुका है भारत, और अब तीसरे स्थान पर आ गया है। ऑस्ट्रेलिया ने आई सी सी द्वारा जारी ताज़ा टेस्ट और टी ट्वेंटी रैंकिंग में पहला स्थान हासिल किया है। जो पहला स्थान हासिल किया किया, किया है वो ऑस्ट्रेलिया ने किया है। आई सी सी ने फर्स्ट मई दो हज़ार बीस को वार्षिक रैंकिंग जारी की। उन्होंने जो रैंकिंग जारी की गई थी वो फर्स्ट मई को की गई थी दो हज़ार बीस को, जिसमें दो हज़ार सोलह सत्रह के सत्र की रैंकिंग का डाटा हटा दिया गया है। भारत ने साल दो हज़ार सोलह के बाद पहली बार यह स्थान गंवाया है। दो हज़ार साल दो हज़ार सोलह के बाद जो पहली बार गंवाया है भारत ने ये स्थान अपना फर्स्ट स्थान जो हमेशा से भारत का था। आई सी सी पुरुष वनडे टीम रैंकिंग में मौजूदा विश्व विजेता इंग्लैंड एक सौ सत्ताईस अंकों के साथ पहले स्थान पर है। एक बार मैप देख लेते हैं। यह है भारत का मैप। जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे भारत की जो सीमा मिलती है इंटरनेशनल में, यहाँ पाकिस्तान से यहाँ पे सीमा मिलती है, यहाँ से देखा जाए अफगानिस्तान से मिलती है, यहाँ देखेंगे तो ये है चाइना अपना। यहाँ पे इसकी सारी सीमाएं भारत से मिलती हैं। वर्ल्ड में पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो हमारा भारत सेकंड नंबर पे आता है। बाय एरिया देखा जाए तो सेवन्थ लार्जेस्ट कंट्री है। और यहाँ की जो भारत की पॉपुलेशन है वो one thirty five point twenty six crore है। जो कैपिटल है वो है न्यू दिल्ली। जैसे कि आप ये डॉट देख पा रहे हैं, ये है न्यू दिल्ली। ओके, और न्यू दिल्ली की जो सीमा रेखाएं मिलती है बाय स्टेट, ये हरियाणा से मिलती हैं और इस साइड उत्तर प्रदेश से।
और यहाँ भारत के जो कैपिटल है वो दिल्ली ही है, राइट, जैसे कि अभी आपको यहाँ पे कंफर्म किया गया। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं भारत के वो मिस्टर रामनाथ कोविंद जी हैं और जो पी एम हैं मिस्टर नरेंद्र मोदी जी हैं। इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, हाल ही में किस अनुभवी बल्लेबाज को न्यूजीलैंड का वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर चुना गया है? वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर चुना गया है। ऑप्शन है Ross Taylor, Kyle Jamieson, Mitchell Santner, Tim Southee. जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ए, रॉस टेलर। इसी के साथ इसकी डिटेल्स देखते हैं आगे, जो डिटेल्स हैं। डिटेल्स में रॉस टेलर ने तीन प्रारूप में शानदार प्रदर्शन के लिए तीसरी बार सर रिचर्ड हेडली मेडल प्राप्त किया। उन्होंने तीसरी बार जो मेडल प्राप्त किया वो रिचर्ड हेडली प्राप्त किया है। टेलर इस सत्र में स्टीफन फ्लेमिंग को पीछे छोड़कर टेस्ट क्रिकेटर में न्यूजीलैंड की तरफ सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज बने हैं। इसके अतिरिक्त वे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर के तीनों प्रारूपों में सौ मैच खेलने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी हैं। वो विश्व के पहले खिलाड़ी जिन्होंने सौ मैच खेले हैं तीनों प्रारूपों में क्रिकेट के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। रॉस टेलर ने न्यूजीलैंड के लिए कुल दो सौ बत्तीस वनडे, सौ टी सौ टी ट्वेंटी और एक सौ एक टेस्ट मैच खेले हैं। एक बार देख लेते हैं पिक्चर मिस्टर टेलर जी की। यह है मिस्टर टेलर जी। इनका जो कंप्लीट नेम है वो है लुट्रू रॉस पाउटुआ लॉर्ड टेलर, जो इनका कंप्लीट नेम है, जो इनका पूरा नाम है। इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, हाल ही में किस राज्य के चौक आओ अर्थात काले चावल को भौगोलिक संकेतक जी आई का टैग दिया गया है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, बिहार, पंजाब, मणिपुर। जो करेक्ट आंसर है वो है मणिपुर। इसी के साथ डिटेल्स देखते हैं इसके। डिटेल्स हैं, चौक हाउ को जी I tag प्रदान करने के लिए चौक हाउ उत्पादक संघ द्वारा आवेदन दायर किया गया था। चौक हाउ एक सुगंधित सुगंधित और चिपचिपा चावल है जिसकी मणिपुर में सदियों से खेती की जा रही थी। चावल की इस किस्म में विशेष प्रकार की सुगंध होती है। जो चावल में होती है वो विशेष प्रकार की सुगंध होती है।
इसका उपयोग सामान्यतः सामुदायिक दा, दावतों में किया जाता है तथा इन दावतों में चाक हाव की खीर बनाई जाती है। चाक हाव का पारंपरिक चिकित्सा प्रणाली में भी उपयोग किया जाता है। चाक हाव के जो चावल है उनका जो उपयोग किया जाता है वो पारं पारंपरिक चिकित्सा प्रणालियों में भी उपयोग किया जाता है। एक बार मैप देख लेते हैं। ये मैप है और यहाँ पे जो है ये मणिपुर है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये मणिपुर है। और यहाँ की जो कैपिटल है वो इम्फाल है, जैसे कि यहाँ मेंशन है इम्फाल, ये इसकी ये कैपिटल है। और इसकी जो रेखा यहाँ पे सीमाएं जो मिलती हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ मिज़ोरम से, यहाँ मिज़ोरम से मिलती हैं। इस साइड देखा जाएगा तो ये नागालैंड से भी इसकी सीमाएं मिलती हैं और इस साइड से ये असम से भी इसकी सीमाएं मिलती हैं। जो इंटरनेशनल लेवल पे मिलती हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे म्यांमार से भी इसकी इंटरनेशनल लेवल पे मिलती हैं। ये है म्यांमार, यहाँ पे इसकी इंटरनेशनल लेवल पे सीमा मिलती है। इसका नेशनल, इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का। हाल ही में किस राज्य सरकार ने शहरी क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को कम से कम एक सौ बीस दिनों की रोजगार की गारंटी देने वाले मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना लॉन्च की है? ऑप्शन है A Himachal Pradesh, B Punjab, C Rajasthan, D Gujarat. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है हिमाचल प्रदेश। इसी के साथ डिटेल्स देखते हैं। कोरोना महामारी के दृष्टिगत राज्य में अर्थव्यवस्था को पुनः सुदृढ़ करने के लिए शहरी जनता का मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना के तहत एक सौ बीस दिन एक सौ बीस दिन का रोजगार मुहैया कराया जाएगा। इसके लिए यदि आवश्यक हो तो उनके कौशल उन्नयन के लिए पर्याप्त प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। इस महामारी के दौरान प्रदेश में बाहरी राज्यों से हजारों लोग वापस आए हैं, जिनकी विभिन्न क्षेत्रों में कुशलता है। उन्हें उनकी कार्य कुशलता अनुसार रोजगार और स्वरोजगार मुहैया कराने के लिए प्रशिक्षण दिया जाएगा। सरकार ने श्रमिकों को को और दो हज़ार रुपये प्रति कामगार प्रदान करने का निर्णय लिया है। जो कामगार का निर्णय लिया लिया गया है श्रमिकों को प्रदान करने का, वो दो हज़ार रुपये प्रति कामगार प्रदान करने का निर्णय लिया गया है। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण राज्य के कृषकों और बागवानों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। जो राज्य के कृषक हैं और बागवान हैं उनको भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है।
एक बार मैप में देखते हैं, ये मैप में है। मैप में यहाँ जैसे देख पा रहे हैं यह है हिमाचल प्रदेश हमारा, जो इसकी सीमा रेखाएं मिलती हैं। यहाँ पे जैसे देख पा रहे हैं उत्तराखंड से भी इसकी सीमा रेखा यहाँ मिल पा रही है। और यहाँ जैसे कि देखा होगा अपने हरियाणा से मिल रही है, यहाँ सीमा रेखा इसकी पंजाब चंडीगढ़ से भी मिल रही है। यहाँ आप देखेंगे यहाँ पर इसकी जम्मू एंड कश्मीर, यहाँ लद्दाख से भी इसकी सीमा रेखाएं मिलती हैं। और जो यहाँ के गवर्नर हैं हिमाचल प्रदेश के, वो हैं बनगुरु बंडारू जी यहाँ के गवर्नर हैं। और जो यहाँ की कैपिटल है जो समर में रहती है वो शिमला है। यहाँ पे दो कैपिटल्स हैं इसकी, जो समर में शिमला रहती है और विंटर में यहाँ पे धर्मशाला। और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं मिस्टर जयराम ठाकुर जी हैं। इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आज का लास्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार द्वारा चार मई दो हज़ार बीस तक कितने राज्यों को one nation one ration card योजना के साथ जोड़ा गया? ऑप्शन है बीस, पच्चीस, सत्रह, तीस। जो करेक्ट आंसर है वो है सेवनटीन, सत्रह राज्य। इसी के साथ एक बार डिटेल्स देख लेते हैं। केंद्र सरकार ने हाल ही में देश के पांच और राज्यों को इस योजना से जोड़ दिया है। अभी जो जोड़ा गया है पांच नए राज्य और जोड़े गए हैं इसमें। One nation one ration card योजना का लाभ बिहार, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और दमन दीव भी उठा सकेंगे। जो ये राज्य हैं और राज्य कौन कौन से भी इनके लाभ उठा सकेंगे अब? बिहार, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और दमन दीव। केंद्रीय खाद्य एवं उपभोक्ता मामले के मंत्री रामविलास पासवान ने हाल ही में इसकी घोषणा की है। जो रामविलास जी हैं, मंत्री जी जो हैं, उन्होंने भी इसकी घोषणा की है। केंद्र सरकार ने एक जनवरी दो हज़ार बीस को कुल बारह राज्यों का आपस में इस योजना में जोड़ा गया जोड़ा था। जो पहले राज्य जुड़े थे वो सिर्फ बारह राज्य जुड़े थे, अभी पांच राज्य और नए ऐड कर दिए गए हैं, जिसकी वजह से ये अब सत्रह राज्य हो गए हैं। अब देश में कुल सत्रह राज्य हो गए हैं जो इस योजना से आपस में जुड़ जाएंगे। इस योजना से अब जो जुड़ेंगे वो सत्रह राज्य जुड़ जाएंगे। इनमें से कुछ हैं आंध्र प्रदेश, गोवा, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, झारखंड, केरल, राजस्थान, तेलंगाना आदि शामिल हैं। ओके सो गाइस, ये था आज का लास्ट क्वेश्चन। आज हमारे एमसीक्यूज।
So guys, ये थे हमारे आज के एमसीक्यूज़ और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। यदि वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and comments and channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए good bye and take care.